हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके लीगल चैनल soch Par prahaar में। दोस्तों, कल एक मामला मेरे पास आया था, उस मामले के बेस पर ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं। चाहे आप कहीं पे भी किसी भी स्टेज पे हो, चाहे आपके केस शुरू हो रहे हैं, चाहे आपके केस खत्म होने वाले हैं, चाहे मिडिल में हो, ये जो आज का वीडियो है ये आप सबको बहुत हेल्प देगा। रीजन बिहाइंड it, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे सेटलमेंट के बारे में, यानी जब दोनों पार्टी एक सेटलमेंट में पहुंच जाती है और उसके बाद म्यूचुअल डाइवोर्स की जो प्रक्रिया है उसका एग्जीक्यूशन हमें करना होता है, तो उस पर यह वीडियो है। और आप सभी को पता है कि मैट्रिमोनियल केसेज में आज नहीं तो कल, दो साल बाद, तीन साल बाद, किसी के पांच साल के बाद सेटलमेंट होता ही है और मामले निपटते ही हैं। अब यहां पर जो बातें आज मैं आपको बताने वाला हूं, इनको ध्यान से सुनना और समझना, और दोस्तों कभी भी भूल में मत आना, क्योंकि आपने देखा होगा और पहले भी कई सारे वीडियो जैसे मैं अपने चैनल पे ला चुका हूं जिसमें लोग ऐसे थे कि सेटलमेंट हो गया, सेटलमेंट के बाद पैसे दे दिए, गलत तरीके से पैसे दिए, पैसे भी चले गए, डाइवोर्स भी नहीं मिला और आज तक केसेस झेल रहे हैं। तो दोस्तों इसी थीम पर यह वीडियो है। तो दोस्तों ये मामला आपको बहुत कुछ सिखाएगा, तो एंड तक आप लोग वीडियो में बने रहना और समझना। देखिए, लड़की वालों और लड़के वालों के बीच में काफी साल पहले एक मामलों की शुरुआत हुई, मतलब विवाद की शुरुआत हुई, लड़की अलग रहने लगी, मामले को बहुत टाइम हो गया, ढाई तीन साढ़े तीन साल निकल गए और अभी तक कुछ नहीं हुआ। तो फाइनली जो लड़की वाले हैं वो सेटलमेंट पे आ गए। अब इनिशियली लड़की वाले कह रहे थे पचास लाख, आज लड़की वाले कह रहे हैं दस लाख। समझना मेरी पूरी बात को, आप सभी लोग जानते हो ये सब टाइम के साथ होता है। शुरुआत में आप में से कोई भी होगा, सभी के केस में ये होता है, एक करोड़ दे दो इवन ऐसा भी होता है, लेकिन बाद में वही पंद्रह बीस दस लाख रुपए में आपकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही सेटलमेंट होता है। इसमें किसी का कोई रोल नहीं होता, ये नेचुरल होता है, क्योंकि वो लोग परेशान हो जाते हैं, यार कुछ मिल नहीं रहा, उससे बढ़िया जो मिल सकता है वो ले लें। तो वो समय के साथ सीख आती है, उससे पहले नहीं आती। इनिशियली आप उनको बोलोगे दस लाख में कर लो, कोई नहीं करेगा, लेकिन बाद में होता है। लेकिन यहां पर क्या होता है कि कुछ बीच के लोग, कुछ मीडिएटर्स आप कह सकते हो, जो कि दोनों पक्षकारों का फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। मीन्स यहां पर लड़के को क्या बोल दिया गया कुछ लोगों के द्वारा कि भाई साहब लड़की वाले तो पचास लाख पे थे, हम लेके आए उन्हें दस लाख पे हम। अब इसमें कितनी सच्चाई है? इसमें कोई सच्चाई नहीं है दोस्तों। दस पे तो खुद आए हैं और आते ही हैं, हर मामले के अंदर आप ऐसे ही देखते हो। लेकिन जो बीच का पर्सन था वो इसका फायदा उठाना चाह रहा है। वो क्या कह रहा है, इन्हें दस लाख रुपए तो हम लाए हैं, तो इसलिए हमें भी इसमें शेयर चाहिए, यानी जो सेटलमेंट होगा उसमें भी हमें शेयर चाहिए। अब देखो, साफ साफ लड़के को यह बोला जा रहा है कि भैया जो पैसा आप लड़की को देंगे उसका सेवेंटी परसेंट आप कैश में देंगे, और जो आपके पेपर होंगे म्यूचुअल डाइवोर्स के उस पर केवल हम थर्टी परसेंट ही अंकित होगा, यानी सेवेंटी परसेंट पैसा अनऑफिशियल है, वो कहां जाएगा कहां नहीं जाएगा किसी को नहीं पता। और अगर बीच में कोई गड़बड़ हो जाती है, यानी लड़की सेकंड मोशन से पहले अपना विचार बदल देती है या कोर्ट में अपेयर नहीं होती है या कुछ और पंगा पड़ जाता है, तो उस बंदे के वो सारे पैसे जो भी ऊपर से गए उसका तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, वो तो गए गए, और जो लड़की को भी दिए वो आपको पता ही है रिकवरी का कोई सिस्टम है नहीं, फैमिली कोर्ट आपको कुछ दिलाता नहीं है, तो ऐसे में आपके सारे पैसे बर्बाद हो जाने हैं। अब जब बात हुई उनकी, वो खुद भी उन्हें पता है कि भाई गलत हो रहा है मेरे साथ, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हम करें क्या, लड़की का प्लेस बहुत दूर है और मेरा प्लेस बहुत दूर है।
अब अगर मैं वैसा ना करूं तो करूं क्या? तो इस तरह से उस लड़के को इतना ज्यादा मिसगाइड कर दिया गया कि भाई आपको तो ऐसा करना ही पड़ेगा। अब फाइनली फिर इस बात पे आए कि भाई चलो ठीक है कर लेते हैं, पैसे का रिस्क ले लेते हैं, जो भी पैसे देंगे अगर नहीं आएगी तो पैसे चले जाएंगे, इस चीज के लिए भी मेंटली खुद को प्रिपेयर कर लिया। लेकिन इसके बाद अब सेकंड चीज आती है कि चलो पैसे गए तो गए, कम से कम हमारी सेफ्टी तो रहे, उसके लिए भैया पिटीशन तो सही बनेगी, पिटीशन में तो सब कुछ कवर करेंगे कि अगर कुछ गलत हो गया तो एटलीस्ट उस पिटीशन के बेस पे हम अपर एंड पे रहें, हम मजबूत रहें और उसके बाद हमारे ऊपर केसेज हो जाते हैं तो उस पिटीशन के बेस पे हम उससे बाहर आ सकें। अब फर्दर उनका कहना है कि साहब अगर मैं ये कहता हूं कि मैं पिटीशन खुद बनाता हूं या मैं अपनी पिटीशन में ये ये पॉइंट कवर करना चाहता हूं, तो वहां पे बोला जाता है कि नहीं ऐसा नहीं होगा, जो हमने लिख दिया वही आएगा पिटीशन में। तो दोस्तों इससे तो फिर बेहतर ये होगा कि आप मना कर दें। पैसे का भरोसा नहीं, आपकी सेफ्टी का भरोसा नहीं, पिटीशन आपके हिसाब से नहीं जा रही है। अभी रिसेंटली अलीगढ़ का एक मामला मेरे पास था इसी थीम पे बिल्कुल, वहां म्यूचुअल डाइवोर्स पिटीशन उस बंदे ने ड्राफ्ट करवाई, एक एक चीज अपने हिसाब से लगाई, लेकिन फाइल करते हुए मना कर दिया गया उसको, हम ये पिटीशन फाइल ही नहीं करेंगे, फाइल कर दी अपनी मर्जी से, और लड़की बाद में सेकंड मोशन पे आई नहीं। लड़का बाहर रहता है फॉरेन में, लड़के की फैमिली इंडिया में रहती है, और सारे के सारे केसेस कर दिए, वही फोर नाइनटी एट की एफ I R करा दी, उसमें चार सौ बीस, चार सौ बीस सब लगा दिया, बहुत सारी धाराएं लगा दी। अब लड़का परेशान। और जब हमने बोला कि भाई म्यूचुअल डाइवोर्स की पिटीशन भेजो, तो जब वो पिटीशन आई तो उसमें लिखा हुआ था कि लड़के ने उसको परेशान किया। आप खुद सोचो, कहीं म्यूचुअल डाइवोर्स की पिटीशन में सब लिखा जाता है? ये सब लिख रखा था उसके अंदर, और भी तमाम प्रकार के लूप होल्स थे। और वो पिटीशन ऐसी है कि अगर वो फोर नाइनटी एट के केस में रख दी तो लड़के को सजा पड़ जाएगी। तो इस प्रकार करके फायदा क्या हुआ? पैसा भी जा रहा है, आप लोग की सेफ्टी भी नहीं है। आज वो लड़का बेचारा मेरे को बोलता है सर ऐसा ऐसा हो गया, आप क्वेश्चन फाइल करिए फिलहाल इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो कहने का मतलब है कि आपको बहुत दिक्कत आ जाएगी, आप दिक्कत में पड़ जाओगे अगर आप इस तरह की चीजें करते हो। तो इसलिए आपको समझना है बातों को। अगर आप ये सोचते हो कि आप किसी को खुश करना चाहते हो, अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा या ऐसा नहीं बोलूंगा तो जो सामने वाला मेरा बंदा या जो और कोई व्यक्ति है वो नाराज हो जाएगा, तो भाई साहब फिर कुछ सॉल्यूशन नहीं है इसका। फिर तो आप अपनी किस्मत पे छोड़ दो सब कुछ, जो होगा देखा जाएगा, और जब कुछ गड़बड़ होगा तब देखेंगे। तो फिलहाल कुछ नहीं हो सकता। पैसा आपका, सेफ्टी आपकी, सब कुछ आपका है, तो थोड़ा सा सोच विचार करो, ठीक है। एक हद तक रिस्क लिया जा सकता है, थोड़ा बहुत पैसा है उसका भी रिस्क लिया जा सकता है, पर सेफ्टी से कॉम्प्रोमाइज करना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। दोस्तों ये ट्रेंड चल रहा है, यहाँ पर आपके पैसे भी चले जाते हैं, सब कुछ बर्बाद हो जाता है। इससे बेहतर तो बल्कि ये नहीं है कि आप सामने वाली पार्टी से बात करो, भाई ईगो ही तो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है आप दोनों के बीच में। अगर सामने वाली पार्टी से डायरेक्ट बात हो तो सामने वाली पार्टी का भी फायदा होगा। आप इस केस में देखो, सामने वाली पार्टी को थर्टी परसेंट दिया जा रहा है, सेवेंटी परसेंट कहा जा रहा है, कुछ नहीं पता। अब वो जो सेवेंटी परसेंट है, अगर आप पार्टी से बात करो कि भैया तुम्हें तो इतना ही मिल रहा है, हम डायरेक्ट करते हैं ना, जितना मैं दूंगा वो आप रखो, ठीक, तो कितना आसान हो जाए चीजें। तो यानी जो मिडिल मैन फायदा उठाते हैं वो कब उठाते हैं? जब आप दोनों पार्टी के बीच में कम्युनिकेशन गैप होता है। समझ में आ रही है बात? तो चाहे आप लड़का हैं चाहे लड़की हैं, दोनों के लिए वीडियो इक्वल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लड़की का भी तो लॉस है भाई, उसको दस रुपए की जगह तीन रुपए मिल रहे हैं, और लड़के के ऊपर तो रिस्क है ही। तो क्या फायदा हो रहा है आपको कम्युनिकेशन गैप करके? अगर ये कम्युनिकेशन गैप ना हो, डायरेक्ट आप लोगों की बातचीत हो, एक सौहार्द से आप लोग काम को करें, निपटाएं, ठीक है, तो कितना आसान हो जाएगा। लड़की को भी ज्यादा पैसा मिलेगा, लड़का भी सेफ महसूस करेगा और बहुत ही आसानी से रिस्पेक्ट के साथ, इज्जत के साथ चीजें निपट भी जाएंगी। दिक्कत आती है आप लोग कम्युनिकेशन बंद करते हो, आप लोगों के बीच में मिसकम्युनिकेशन होता है, आप तीसरे चौथे पांचवें आदमी को बीच में डाल करके बात कर रहे होते हैं। मैंने देखा ईगो में लोग कैसे कहते हैं, अब तो मेरा लॉयर तुमसे बात करेगा। अरे यार, अब आपने कम्युनिकेशन बंद कर दिया, कुल मिलाकर के कम्युनिकेशन गैप आपने क्रिएट किया, तो इससे नुकसान एक पार्टी को नहीं दोनों पार्टीज को होगा। कभी भी कम्युनिकेशन को बंद मत होने दो, कम्युनिकेशन डायरेक्ट रखो, मिडिल मैन्स को बीच में मत डालो। यानी कोई फ्रेंड, कोई रिलेटिव, कोई और कॉमन बंदा, ऐसे चीजें अब आप बीच में डालते हो तो चीजें जब तक आपके पास पहुंचती हैं उसका रूप ही बदल जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि जो चीज आप बोल रहे हैं वो एज it is सामने वाली पार्टी तक पहुंचे, तो कम्युनिकेशन आपकी डायरेक्ट होनी चाहिए, तभी पहुंचेगी। तो कुछ चीजें हैं भाई, देखो ईगो हटानी पड़ेगी, दोनों पार्टी फायदे में रहोगे, बाकी आप लोग की इच्छा है, लेकिन समझना इस बात को और गहराई से सोचना। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.